तो दिल्ली में बढ़ते प्रदूशन को लेकर परियावरन मंत्री ने बैठक बुलाई लेकिन दिल्ली पर प्रदूशन का ही नहीं इसके साथ ही कोहरे और बढ़ती हुई ठंड का अटैक भी है इसके चलते दिल्ली वालों के लिए सांस लेना भी मुश्किल होता जा रहा है हलाकि इस बीच इस पर राजनीती का तौर भी लगातार जारी है तो ट्रिपल अटैक से दिल्ली वाले जूज रहें कफा देने वाली ठंड की चपेट में दिल्ली अंसी आ रहा है धने कोहरे और शीत लहर के चलते लगातार पारा गिरता जा रहा है और कड़ाके की ठंड पर रही है कड़ाके की ठंड के साथ प्रदूशन का इस तर भी चरम पर है न्यूनितम तापपान 3.8 डिग्री सेलसियस तक पहुँच गया है ये सीजन का दूसरा सबसे न्यूनितम तापपान बताया गया हवा की गुडवत्ता में कुछ मामूली सुधार जरूर हुआ है लेकिन हवा की गुडवत्ता अभी भी खराब है हवा की क्वालिटी गंभीर से सुधर कर वेरी पूर की श्रेणी में आ गई है सर्थ हवाओं के चलने से हवा की गुडवत्ता में सुधार देखने को मिल रहा है बढ़ते प्रदूशन पर सरकार नसीहत भी दे रही है प्रदूशन के लिए एक दूसरे पर ठीकड़ा खोड़ा जा रहा है जिम्मेदारी एक दूसरे पर टाली भी जा रहा है मनोश तिवारी ने केजरिवाल सरकार पर हमला बोला मनोश तिवारी ने ट्विट करके कहा कि अर्विंद केजरिवाल सरकार गहर जिम्मेदार है प्रदूशन सिर्फ खतरनाक स्तर पर है मनोश तिवारी ने ट्विट करके इस बारे में कहा और कहा कि खतरनाक इस्तिती में प्रदूशन है लेकिन अर्विंद केजरिवाल मस्त है सत्ता के नशे में सिर्फ उस्थे फराजनीती करना उनका मकसद है यह मनोश तिवारी ने अपने ट्विट के माध्यम से कहा है और इस्तिवारी न आगे कहा है कि पबलिक की सांसों की चिंता कर लो भाई गंभीर वायू प्रदूशन को देखते हुए अर्विंद केजरिवाल ने वादा किया था कि जरूरत पड़ी तो सरकार एक बार फिर कई कदम उठाएगी जिसमें और इवन योजना दुबारा से लागू करना भी है हर किसी को वायू प्रदूशन घटाने के लिए काम करना होगा यह अर्विंद केजरिवाल ने कहा था ता कि वायू प्रदूशन से